हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel equity to commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में एक क्रूशियल टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं और मैं आपको बताने जा रहा हूं top six bullish chart pattern के बारे में। और अगर आप chart pattern को सही मायने में आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो आप काफ़ी हद तक price action भी सीख पाएंगे। और अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस सीखना है तो टेक्निकल एनालिसिस में price action is the king, यानी price action किंग होता है और वो आपको सीखने की ज़रूरत पड़ेगी। और price action में बेसिकली आता क्या है, आपका आता है chart pattern और कैंडल स्टिक पैटर्न। और यहाँ पे मैं आपको bullish chart pattern तो बता ही रहा हूँ, और अगर आप लोग का रिस्पॉन्स अच्छा रहेगा तो यहाँ पे हम लोग बियरिश chart pattern के ऊपर बात करेंगे। और साथ ही साथ आपका price action में आता है आपका कैंडलस्टिक पैटर्न, जिसके ऊपर हम मल्टीपल वीडियोज ऑलरेडी बना चुके हैं। तो अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे विजिट करके कैंडलस्टिक सेक्शन का प्लेलिस्ट बना होगा, वहां पे जाके आप देख सकते हैं। नहीं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर बेसिस पे आपको वीडियोज यहाँ पे मिलता रहेगा। तो यहाँ पे अब हम top six bullish chart pattern के ऊपर बात करते हैं, जिसमें सबसे पहला नाम आता है आपका bullish pennant पैटर्न का। इसके बारे में बहुत सारे लोगों ने सुन भी रखा होगा और बहुत सारे लोग इसका इस्तेमाल भी करते होंगे, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पे आता है? सबसे पहला प्रॉब्लम आता है कि इसको हमें आइडेंटिफाई करना है। आइडेंटिफाई कब करना है? सही टाइम पे आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है। यानी यहाँ पे आपको टाइमली आइडेंटिफिकेशन में बहुत सारे लोगों को दिक्कत आती है, बहुत सारे लोग इसको लेट आइडेंटिफाई करते हैं। लेट आइडेंटिफाई करने से कुछ मिलेगा नहीं। तो मैं आपको बताऊंगा कि इसको टाइमली हमें कैसे आइडेंटिफाई करना है। दूसरा, जो लोग प्रॉब्लम फेस करते हैं इसके इंप्लीमेंटेशन पे, लोग इसको सही तरीके से इंप्लीमेंट नहीं कर पाते हैं। आइडेंटिफिकेशन चलिए हो भी गया, लेकिन इंप्लीमेंटेशन में बहुत सारे डाउटेड जनरेट हो जाते हैं, इसके कारण से टाइमली इंप्लीमेंटेशन नहीं हो पाता है। तो हमारा मेन फोकस यही रहेगा कि कैसे आप इसको टाइमली आइडेंटिफाई करो और कैसे हम इसके इंप्लीमेंटेशन पे फोकस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इसी दो पॉइंट को नज़र में रखते हुए top six bullish chart pattern में आपको बताने जा रहा हूं। तो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर आप सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको रेगुलर बेसिस पे मिलते रहेंगे। तो सबसे पहले अगर हम bullish pennant पैटर्न की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे आपको एक अप ट्रेंड देखने को मिलेगा। देख सकते हैं इस तरीके से आपको एक क्लियर कट अप ट्रेंड देखने को मिलेगा और इस अप ट्रेंड में आपको ग्रीन और रेड कैंडल दोनों हो सकता है। और उसके बाद आपको एक क्या देखने को मिलेगा, इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर हम फोकस करें तो देखिए ये कैंडल का हाई है और ये कैंडल का लो है, इसके अंदर दो कैंडल आपका ओपन हुआ और क्लोज भी दिया है। और यहाँ पे रेड के जगह पे ग्रीन कैंडल भी हो सकता है। तो कैंडल के कलर पे यहाँ पे नहीं जाना। सबसे पहले आपको एक अप ट्रेंड आइडेंटिफाई करना, अप ट्रेंड के बाद देखना है कि इनसाइड बार कैंडल का फॉर्मेशन हुआ या नहीं हुआ। मल्टीपल कैंडल इनसाइड बार बनना चाहिए, जैसा यहाँ पे बनता हुआ हमें दिखा है।
उसके बाद देखिए ये कैंडल भी आपका इनसाइड बार में ही फॉर्मेशन हुआ, ये कैंडल भी आपका इनसाइड बार में ही फॉर्मेशन हुआ है। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, अब यहाँ पे हम इन सारे हाई को ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन हम इस तरीके से ड्रॉ करेंगे। और अगर आप लो पे फोकस करें तो इन सारे लोएस्ट पॉइंट को भी ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे हम ड्रॉ कर सकते हैं। अब ऊपर में क्या होगा, ऊपर में आपका लोअर हाई पैटर्न का तो फॉर्मेशन होगा ही होगा, नीचे में आपका एक चीज नहीं होगा, लोअर लो यहाँ पे नहीं हो सकता है। यहाँ पे आपका आइदर हायर लो बनेगा या फिर लो आपका सेम होगा, ये चीज ध्यान देने वाली बात है। इसके बाद हमारा क्या है, ये आपका बुलिश पिन एंड पैटर्न बन के तैयार है, देख सकते हैं ये आपका बुलिश पिन एंड पैटर्न है, जिसको कई लोग क्या बोलते हैं, पोल एंड पिन एंड पैटर्न भी बोलते हैं। तो आपको पोल एंड पिन एंड पैटर्न कोई बोलेगा तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अब इसको अगर आपको समझना है तो देखिए इस तरीके से आपने पताका देखा होगा लगा रहता है, तो यही आपका क्या है, पिन एंड पैटर्न, इसी को इंग्लिश में बोलते हैं पिन एंड, इसी के लिए इसका नाम पड़ा पिन एंड पैटर्न। तो इसमें आपका ऊपर में क्या देखने को मिलता है, एक ट्रायंगुलर पैटर्न का फॉर्मेशन हमें देखने को मिलता है। तो ऊपर में ट्रायंगुलर पैटर्न है और उसके बाद अप ट्रेंड के बाद ये बना, तो ये आपका पिन एंड पैटर्न का फॉर्मेशन हो जाता है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, जब तक प्राइस इसके अंदर रहेगा हमें कुछ नहीं करना है, इसके ऊपर निकलने पे ब्रेकआउट आएगा तो बाई करेंगे, इसके नीचे जाने पे ब्रेकडाउन आएगा तो यहाँ पे हम सेल करेंगे। तो देखिए क्या प्राइस इसके ऊपर निकलता, अगला कैंडल भी इसी के अंदर फॉर्म हो गया, दैट मीन्स तो अभी हमें कुछ नहीं करना है। फिर देखिए ये कैंडल इसके ऊपर निकला, दैट मीन्स तो यहाँ पे हमें क्लियर कट एक क्या देखने को मिला, ब्रेकआउट देखने को मिला। तो जैसे ही प्राइस इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा या फिर इससे प्रीवियस कैंडल के हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलता है, हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ जाएंगे। लोएस्ट पॉइंट या फिर कैंडल का जो बॉटम है, सॉरी इस पैटर्न का जो बॉटम पॉइंट है वो हमारे लिए स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा। और जो पोल का साइज है उस पोल के साइज के बराबर हम अपना क्या रखेंगे, टारगेट रखेंगे, यानी तो जो प्रीवियस हाई है उसको भी यहाँ पे हम अपना टारगेट के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको इन सब में दिक्कत हो रहा है तो मैं आपको एक शॉर्टकट बताता हूँ। जितना आपने एसएल रखा है टू इंटू एस एल कर दीजिए, वही आपका टारगेट बन जाएगा। तो मल्टीपल टारगेट आइडेंटिफाई करने का मेथड है, इसके ऊपर भी हमारा वीडियो है, वो भी वीडियो आप जाके देख सकते हैं, उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद देखिए प्राइस आपका और ऊपर जाएगा और डेफिनेटली यहाँ पे आपको टारगेट हिट होता हुआ दिखेगा और यहाँ पे आप अपने ट्रेलिंग एसएल के जरिए भी कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ऐसे ही हमें बुलिश पिन एंड पैटर्न का टाइमली आइडेंटिफिकेशन करना, मल्टीपल कैरेक्टरिस्टिक्स बताया वो ध्यान देने की जरूरत है और टाइमली इंप्लीमेंटेशन भी करने की जरूरत है। दूसरा पैटर्न आपका इसी से मिलता जुलता है, फ्लैग एंड पोल पैटर्न। तो इसमें भी क्या होता है, सबसे पहले हमें उसी तरह का एक अप ट्रेंड क्लियर कट हमें देखने को मिलता है।
लेकिन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आपका ट्रायंगुलर शेप नहीं बनेगा, एक पैरेलल पैटर्न का फॉर्मेशन होता हुआ दिखेगा। देख सकते हैं एक यहाँ पे आपका क्या बनता हुआ दिखा, ये हाई बन गया और ये लो बन गया। दैट मीन्स टू एक यहाँ पे पैरेलल चैनल पैटर्न का यहाँ पे फॉर्मेशन होता हुआ दिख रहा है और उससे पहले अप ट्रेंड है। तो दैट मीन्स टू इस तरीके से क्या बनता है आपका फ्लैग पैटर्न का यहाँ पे फॉर्मेशन करता है। और इसके बाद भी मैक्सिमम चांसेस रहता है कि अपसाइड में हमें ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे हाई को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया, लो को भी ज्वाइन करते हुए हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया। और हमें यहाँ पे ट्रेड कब लेना है, जब इसके ऊपर निकलेगा ब्रेकआउट तो यहाँ पे हम बाई करेंगे और जब इसके नीचे जाएगा तो ब्रेकडाउन यहाँ पे हम सेल करेंगे। तो फ्लैग एंड पोल और आपका पिन एंड पैटर्न दोनों में डिफरेंस क्या है, पिन एंड पैटर्न आपका ऐसा बनता है और फ्लैग पैटर्न आपका इस तरीके से बनेगा। इसमें आपका ट्रायंगुलर पैटर्न का शेप का फॉर्मेशन करेगा और इसमें आपका पैरेलल चैनल का फॉर्मेशन करेगा पोल बनने के बाद। बस यही दो डिफरेंसेस है और इसी के बेसिस पे आप इसको आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए इसके अंदर है तो यहाँ पे हम कुछ नहीं करेंगे। अब यहाँ पे देखिए फाइनली यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला, ब्रेकआउट देखने को मिला। तो इस ब्रेकआउट पे हम प्ले करेंगे, यानी यहाँ पे हम एंट्री लेंगे और यहाँ पे लोएस्ट पॉइंट को एज ए स्टॉप लॉस के रूप में इस्तेमाल नहीं करेंगे। जो कैंडल ब्रेकआउट दिया है उसका जो भी लोएस्ट पॉइंट है वो स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा। अगर इसके बाद डायरेक्ट कोई कैंडल इसके बाहर निकल जाए तो हम क्या करेंगे, प्रीवियस कैंडल का जो भी आपका लोएस्ट पॉइंट है उसको एज ए स्टॉप लॉस के रूप में इस्तेमाल करेंगे। लेकिन किस केस में, जब ये गैप अप देके इस रेंज को ब्रेक करेगा और मल्टीपल टाइम्स आपको गैप अप देके इस रेंज को ब्रेक करता हुआ दिखेगा, यानी हमेशा आपके लिए सरप्राइज या फिर शॉक मार्केट देने को तैयार रहता है। तो ऐसे ही हमें काम करना है और जो भी आपका पोल का साइज है, टारगेट का फॉर्मूला वही होगा, जो भी आपका पोल का साइज है वही हमारे लिए क्या काम करेगा, टारगेट के रूप में काम करता हुआ दिखेगा, वही टारगेट आपका बनता हुआ दिख जाएगा। तो ऐसे ही हमें काम करने की जरूरत है। तो ऐसे ही आपको flag and pole pattern and pole and pennant pattern को ऐसे आइडेंटिफाई करना। दूसरा पैटर्न ये हो गया। तीसरा पैटर्न, इसके बाद देखिए आपका अपसाइड गया, टारगेट को ऑलमोस्ट ये हिट करेगा ही करेगा। तीसरा पैटर्न आपका बनता है असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न। ये भी आपका एक पावरफुल bullish chart pattern है जो कि हमें मार्केट को मूव को आइडेंटिफाई करने में हेल्प करते हैं, यानी मार्केट में क्या कुछ चल रहा है वो आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या देखने को मिलेगा, एक अप ट्रेंड देखने को मिलेगा और अप ट्रेंड ये आपका क्लियर भी हो सकता है या फिर थोड़ा बहुत फेडेड अप ट्रेंड भी हो सकता है जहाँ पे हमें क्लियर अप ट्रेंड देखने को ना मिले। इसके बाद यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलेगा, आपका एक ट्रायंगुलर शेप का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे हमने हाई को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया और लो को भी ज्वाइन करते हुए यहाँ पे हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया। अब यहाँ पे इस तरीके का शेप आपको देखने को मिल जाएगा।
तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, असेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न। यानी यहाँ पे आपका हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन बनना जरूरी है। ऊपर में आपका जो हाई रहेगा वो आपका एक बराबर रहेगा, या नहीं तो लोअर हाई भी बन सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन नीचे में आपका हायर लो बनना ये कंपलसरी है, ये बनेगा तभी आपका असेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न बनेगा, अदरवाइज ये नहीं बनेगा, क्योंकि लोअर लाइन इस तरीके से अपसाइड डायरेक्शन में जाना कंपलसरी है। इसके बाद हमने इस पैटर्न को तो ड्रॉ कर लिया, अब इसके ऊपर निकलेगा तो बाय, इसके नीचे जाएगा तो सिर्फ इंप्लीमेंटेशन पे ज़्यादा कुछ फोकस नहीं करना, बस आपको स्टॉप लॉस आइडेंटिफाई करना है। और कोई भी पैटर्न बनता है इस कैंडलस्टिक को ध्यान रखिए, कोई भी पैटर्न बनता है वो अगर लो को टच करते हुए हाई पे क्लोजिंग दे रहा है, मतलब समझ जाइए कि क्या है कि अगला कैंडल हो सकता है कि यहाँ पे ब्रेकआउट मिल जाएगा, क्योंकि इस कैंडल में स्ट्रेंथ आया है और इसके ऊपर निकल सकता है। तो देखिए यहाँ पे हमें ब्रेकआउट मिला है और इस ब्रेकआउट को हम प्ले करते हुए यहाँ पे हम ट्रेडिंग सेटअप अपना तैयार करेंगे। और यहाँ पे भी जहाँ से अप ट्रेंड स्टार्ट हुआ और जहाँ पे ये फॉर्म हुआ है, जो भी इसका लेंथ है उसी लेंथ का हम क्या रखेंगे, अपने लिए टारगेट सेट करेंगे, या नहीं तो इसके लोएस्ट पॉइंट पे स्टॉप लॉस रखेंगे और target equal to two into S L आप यहाँ पे रख सकते हैं। तो मल्टीपल मेथड है टारगेट सेट करने का, जो भी आपको सही लगता है उस हिसाब से आप टारगेट अपना सेट कर सकते हैं। तो ऐसे ही आपको क्या करना है, असेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न का आइडेंटिफाई करना है। ये आपका इस तरीके से बनता हुआ दिख जाएगा, यही आपका बनेगा क्या, असेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न। तो ऐसे ही आपको आइडेंटिफाई करने की जरूरत है। तो उम्मीद करते हैं ये तीन कैंडलस्टिक पैटर्न आपको समझ में आ गया होगा और भी कैंडलस्टिक पैटर्न आपके साथ शेयर करते हैं। उससे पहले आपको बताना चाहेंगे कि अगर आपको price action या फिर स्टॉक मार्केट में स्टडी करना सीखना है तो इसके लिए हमने मल्टीपल कोर्सेस भी डिजाइन किया। आप यहाँ पे देख सकते हैं मल्टीपल कोर्सेस मिल जाएगा, ये आपको कंप्लीट स्टॉक मार्केट वाला कोर्स मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको price action जिसके बारे में हम डिस्कस कर रहे थे वो भी आप यहाँ पे सीख सकते हैं। अगर आपको एक सिस्टमैटिक तरीके से सीखना है, कैंडलस्टिक पैटर्न भी आप सीख सकते हैं, ट्रेडिंग स्ट्रेटजी भी सीख सकते हैं, मल्टीपल कोर्सेस है, तो जो भी आपको सही लगता है वो आप यहाँ पे सीख सकते हैं। और जब तक आप सीखोगे नहीं तब तक प्रॉफिट बनाना मुश्किल होगा, और सीखने के बाद आप प्रॉफिट बना सकते हो। और हमने कोर्स को इस तरीके से डिजाइन किया है कि आप एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर काम कर सकते हो, खुद से अपना ट्रेडिंग डिसीजन ले सकते हो और स्टॉक मार्केट में आप पार्ट टाइम कैरियर भी बना सकते हो। तो इसके लिए क्या करना होगा, आपको प्ले स्टोर पे जाना और Equity2Commodity जो हमारे मोबाइल ऐप का नाम है या फिर यूट्यूब चैनल का भी नाम है वो आपको टाइप करना है। आपको हमारा मोबाइल ऐप दिख जाएगा इस लोगों के साथ, फिर आपको वहाँ पे डाउनलोड करना है और सारा कुछ पेमेंट आपको वहीं पे करना है। हम ना ही व्हाट्सएप पे पेमेंट लेते हैं और ना ही हम आपको Telegram पे कोई पेमेंट करने को बोलते हैं। तो जो भी हमारे नाम से कहीं पे भी कोई पेमेंट मांग रहा है तो वो आपका फर्जी है, वो आपका फेक है, तो वहाँ पे पेमेंट नहीं करना। सिर्फ और सिर्फ हमारा मोबाइल ऐप है, वहीं पे सारे कोर्सेज का जो भी प्राइस है वो दिया गया और वहीं पे आपको पेमेंट करना। तो चलिए वापस से हम चलते हैं chart pattern के बारे में और उसको हम सीखते हैं।
नेक्स्ट chart pattern की अगर हम बात करें तो वो है आपका फॉलिंग वेज। अब फॉलिंग वेज को हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, इसका इस्तेमाल बहुत कम लोग करते हैं, लेकिन ये काफ़ी क्रूशियल है और जिसका इस्तेमाल कम करते हैं वो उतना ही ज़्यादा एक्यूरेट होता है। तो फॉलिंग वेज को हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? अब इसमें सबसे पहले डाउन ट्रेंड हमें देखने को मिलेगा। देखिए इस तरीके से आपको डाउन ट्रेंड देखने को मिल जाएगा। अब डाउन ट्रेंड के बाद क्या होगा, डाउन ट्रेंड यहाँ पे कंटिन्यू रहेगा और उसी डाउन ट्रेंड कंटिन्यूएशन में फॉलिंग वेज पैटर्न का फॉर्मेशन होगा। अब ये सारा पैटर्न हमें क्या बता रहा है कि यहाँ पे सेलर्स का प्रेजेंस तो है, लेकिन धीरे-धीरे सेलर्स कमजोर हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे देखिए किस रेशियो से गिर रहा था और यहाँ पे गिरना इसका काफ़ी स्लो हो गया, मतलब सेलर्स अभी भी है लेकिन उसका स्ट्रेंथ में कमी आ रहा है। तो इन सारे हाई को ज्वाइन करते हुए हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे और इन सारे लो को ज्वाइन करते हुए यहाँ पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे। और फॉलिंग वेज में एक चीज़ होना कंपलसरी है कि यहाँ पे आपका lower high and lower low pattern का फॉर्मेशन होगा। तो उसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, जब तक इसके अंदर है हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। अगर इसके ऊपर निकलता है that means to breakout, तो यहाँ पे बाई करेंगे और नीचे जाता है तो that means to break down, यहाँ पे हम सेल करेंगे। तो दोनों साइड के मूव के लिए अपने आप को यहाँ पे हम तैयार करेंगे। तो देखिए यहाँ पे प्राइस ब्रेक करके ऊपर निकला है, that means to यहाँ पे हमें ब्रेकआउट मिला और यहीं पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। लोएस्ट पॉइंट या फिर इस पैटर्न का जो लो पॉइंट है वो हमारे लिए स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा और जहां से प्राइस गिरना स्टार्ट किया है वो हमारा क्या बन जाएगा, वो हमारा आपका टारगेट बन जाएगा। नहीं तो जहां कहीं भी आपको टारगेट आइडेंटिफाई करने में प्रॉब्लम हो रही है, आप स्टॉप लॉस फाइंड कीजिए और टारगेट आप two into stop loss set कर सकते हैं। तो सारा मैं आपको सिंपल मेथड बता रहा हूं और इस पैटर्न के बेसिस पे क्या कुछ बनता है वो भी मैं आपको बता रहा हूं। इसके बाद देखिए प्राइस आपका ऊपर जाएगा और यहाँ पे बताया था कि ब्रेकआउट दिया है, प्राइस आपका ऊपर जाके ऑलमोस्ट टारगेट को हिट कर देगा। तो ये होता है आपका फॉलिंग वेज पैटर्न, जहां पे आपका lower high and lower low pattern बनता हुआ दिखेगा और ये डाउन ट्रेंड के बाद बनना चाहिए। सिर्फ आपको पैटर्न आइडेंटिफाई नहीं करना, पैटर्न से पहले का कंडीशंस भी आपको देखने की जरूरत है। नेक्स्ट पैटर्न है आपका डबल बॉटम पैटर्न। ये मोस्ट यूज पैटर्न है और ये आपको रेगुलर बेसिस पे फॉर्म होता है, फिर भी लोग इसमें दिक्कत करते हैं। तो वो कैसे होता है, ये आपका डाउन ट्रेंड के बाद बनना चाहिए। सबसे पहले डाउन ट्रेंड हुआ है, उसके बाद फिर से आपका प्राइस एक बॉटम बनाएगा। अब हमें यहाँ पे पता नहीं है कि ये आपका डबल बॉटम बनाएगा कि नहीं बनाएगा। ये आपका एक बॉटम बना है, यहाँ से प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ गया। अब इसके बाद प्राइस ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगा, फिर से आपका नीचे आएगा और एक और बॉटम का फॉर्मेशन करेगा। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, दोनों बॉटम लगभग सेम है, तो यहाँ पे आपका डबल बॉटम का फॉर्मेशन हो गया। पहला बॉटम ये है, दूसरा बॉटम ये है, डबल बॉटम का फॉर्मेशन कर दिया। अब यहाँ पे हमें एंट्री दो तरीके से लेना है। कैसे लेना आप यहाँ पे समझिए। जैसे ही अगला कैंडल आपका ओपन हो, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे कहीं पे भी ओपन हो, ओपन होते ही हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे ट्रेड में एंट्री लेंगे और ये पॉइंट हमारे लिए स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा और टारगेट जहाँ से डाउन ट्रेंड स्टार्ट हुआ है वो हमारे लिए टारगेट के रूप में काम करेगा, या फिर टारगेट आप यहाँ पे टू इंटू एस एल भी रख सकते हैं। ठीक है, अगर आपका एस एल बहुत छोटा हो रहा है तो उस हिसाब से आप टारगेट भी थोड़ा छोटा सेट कर सकते हैं, नहीं तो ट्रेलिंग एस एल के जरिए बढ़ा सकते हैं। दूसरा, इस दोनों बॉटम फॉर्मेशन के बीच में जो हाई बना है उसको यहाँ पे हम क्या करेंगे, उसको यहाँ पे हम नेक लाइन बनाएंगे और इसके ऊपर निकलते ही ये बायर्स का इलाका हो जाएगा, फिर यहाँ पे भी एक एंट्री लिया जा सकता है। तो देखिए यहाँ पे तो मैंने आपको बता दिया, अब ये आपका नेक लाइन बन गया। अब जब तक इसके बीच में है तब तक हमें ट्रेड नहीं लेना, लेकिन जो पहला मेथड है उसके बेसिस पे यहीं पे एंट्री होते ही यहाँ पे बाई करेंगे। यहाँ पे हमारा बाई साइड की तरफ एंट्री बनेगा और ये हमारा एसएल बनेगा। तो जो भी आपको सटीक लगता है उस हिसाब से काम कर सकते हैं, दोनों सही है। उसके बाद थोड़ा सा वेट करेंगे और इसके ऊपर निकलता है तो फिर ज़्यादा वेट नहीं करना, कैंडल क्लोजिंग का वेट नहीं करना, हमें कंटिन्यूएशन में ही एंट्री लेना है। इसका जो भी लोएस्ट पॉइंट बनेगा एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा, या फिर अगर ये लो नहीं बनाया तो प्रीवियस कैंडल के लो को एज ए स्टॉप लॉस के रूप में रख सकते हैं और फिर हम इस टारगेट प्राइस के लिए यहाँ पे जा सकते हैं। तो इसके बाद हमें क्लियर कट ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है और देखिए टारगेट प्राइस को भी हिट कर दिया। तो ऐसे ही हमें डबल बॉटम को इस्तेमाल करना, दो तरीका, दोनों में से आपको जो भी सही लगता है आप थोड़ा बहुत बैक टेस्टिंग करके भी अप्लाई कर सकते हैं। ये वीडियो देखने के बाद डायरेक्ट इन सारे स्ट्रेटजी के बेसिस पे ट्रेड नहीं करना, थोड़ा सा आपको प्रिपरेशन करने की ज़रूरत है, नेट प्रैक्टिस करना होगा, उसके बाद ही आप इन सारे स्ट्रेटजी का इस्तेमाल कीजिए। अगला है हमारा inverted head and shoulder pattern. ये भी आपका one of the most powerful bullish pattern है, जो कि रेगुलर फॉर्म नहीं होता, लेकिन जब भी फॉर्म होता है ये 90% आपका एक्यूरेट होता है। तो इसमें सबसे पहले क्या हमें देखने को मिलता है, अगर हम इस पैटर्न की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे हमें एक डाउन ट्रेंड देखने को मिल जाएगा और इस डाउन ट्रेंड के बाद हमारा एक लो फॉर्मेशन होगा और लो फॉर्म करके प्राइस फिर से आपका ऊपर साइड की तरफ जाएगा, फिर आपका नीचे आएगा और फिर यहाँ पे क्या होगा, ये चीज़ समझने की जरूरत है। जो प्रीवियस आपका लो का फॉर्मेशन हुआ जिसको हम एल वन डिनोट कर देते हैं, इस लो को ब्रेक करके नीचे आपका फॉर्म होगा, यानी एल टू जो फॉर्म होगा एल वन के नीचे फॉर्म होगा। इसके बाद फिर से प्राइस आपका ऊपर जाएगा और फिर से आपका एक लो फॉर्मेशन करेगा और जो तीसरा लो बनेगा वो आपका पहले लो के आसपास का आसपास ही फॉर्म करेगा। तो ये तीन लो फॉर्म होने के बाद यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं कि आपका ये inverted head and shoulder pattern बनके तैयार है। सबसे पहले यहाँ पे हेड का फॉर्मेशन हो गया, उसके बाद ये देखिए लेफ्ट शोल्डर का फॉर्मेशन हो गया, फिर यहाँ पे आपका राइट शोल्डर का फॉर्मेशन हो गया। That means to head, left shoulder, right shoulder, और ये आपका उल्टा है तो इसलिए बना inverted head and shoulder pattern. अब यहाँ पे हमें एंट्री कब लेना, कंफ्यूजिंग पार्ट यही रहता है, आइडेंटिफाई करने के बाद एंट्री कहाँ पे लेना है। ये देखिए सबका हाईएस्ट पॉइंट यही है, तो ये हमारा क्या बन गया, ये हमारा बन गया नेक लाइन। अब इसी के ऊपर निकलते ही हम यहाँ पे ट्रेड करेंगे, तो जैसे ही प्राइस आपका इसके ऊपर निकलेगा हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। देखिए ये हमारा नेक लाइन बन गया था, ऊपर निकलते ही बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे, जहां से गिरना स्टार्ट किया है ये हमारा टारगेट प्राइस बन जाएगा। ये नहीं तो जो हेड का साइज है टारगेट इक्वल टू जो आपका हेड का साइज है, सेम साइज का या फिर सेम लेंथ का यहाँ पे अपना टारगेट सेट कर लेंगे। तो ऐसे ही आप टारगेट के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये आपका हेड एंड शोल्डर पैटर्न हो गया। तो यहाँ पे हमने आपको टॉप सिक्स bullish कैंडलस्टिक पैटर्न के बारे में आपको बताया, जिससे आप price action को काफी हद तक समझ सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये सारा कुछ आपको समझ में आ गया होगा। और टॉप सिक्स कैंडलस्टिक पैटर्न मैंने आपको कौन-कौन सा बताया वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया यहाँ पे bullish pennant pattern, flag and pole pattern, ascending triangle, inverted head and shoulder, falling wedge and double bottom pattern. तो इन सब का इस्तेमाल कैसे करना, यानी इन सब के इंप्लीमेंटेशन और आइडेंटिफिकेशन पे हमारा फोकस था। तो उम्मीद करते हैं ये सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। कुछ भी अगर आपको अभी भी डाउट होगा, कुछ भी अगर आपको डाउट होगा तो आप कमेंट करके डाउट अपना पूछ सकते हैं। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।